Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं UAE और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे ऑफिशियली UAE में ईद का जो डेट है उसको रिवील कर दिया गया है। क्या है पूरा अपडेट जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों ये 2024 का सबसे लंबा हॉलीडे जो है ईद की छुट्टियां वो हो सकती है, आपको 9 दिन तक की छुट्टी मिल सकती है। कैसे, इसी न्यूज़ को रिवील किया गया है आज खलीज टाइम्स के ऊपर, जो मैं आपको बताऊंगी डेट्स वगैरह कि अगर रमदान 30 दिन का होता है, आइदर 29 डेज़ का होगा या फिर 30 डेज़ का होगा, ठीक है। इलेवेंथ ऑफ मार्च से शुरू हुआ है, तो अगर 30 डेज़ का होता है तो आपको जो छुट्टी है वो 8 अप्रैल से लेकर 12 अप्रैल तक का पड़ेगा। सैटरडे संडे, यानी कि दो सैटरडे संडे, एक जो आठ अप्रैल से पहले आएगा क्योंकि 8 अप्रैल है मंडे, तो वो सैटरडे संडे लेकर जो आपको 13-14 अप्रैल मिलेगा वो भी है सैटरडे संडे। तो ऐसे में आपकी जो छुट्टी होती है वो 9 दिन की छुट्टियां यहाँ पर हो सकती हैं, ठीक है। और अज्यूम किया गया है कि 30 दिन का ही ये लास्ट करेगा और जो ईद की छुट्टियां हैं वो 8 अप्रैल से लेकर 12 अप्रैल तक की होंगी। अच्छा, इसमें ये भी बता दिया गया है कि अगर रमदान 29 डेज़ का होता है तो क्या होगा। अगर 29 डेज़ का होता है तो ये स्टार्ट होगा 8 अप्रैल से और ख़त्म होगा थर्सडे 11 अप्रैल। तो ऐसे में सैटरडे संडे को लेकर आपकी जो छुट्टियां बनती हैं वो टोटल 6 दिन की बनती है, लेकिन मैक्सिमम 9 डेज़ वाला ही चांसेस है इस समय UAE की जो ईद ब्रेक है, और ये सबसे लंबा ब्रेक है इस साल का। तो जो लोग भी UAE आने वाले हैं घूमने के लिए, UAE जॉब सर्च करने वाले हैं, वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं, वो लोग इस डेट को थोड़ा ध्यान में रखते हुए उसके बाद आप लोग अपना डिसीज़न ले सकते हैं। तो गाइज I hope ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.